नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ रश्मि। देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चाहे सीएम नीतीश कुमार की कितनी भी तारीफ कर ले, उन्हें बरगलाने की कोशिश करे, लेकिन JDU चुपचाप बैठने वालों में से नहीं है। और यही वजह है कि सुबह-सुबह ट्वीट करते हुए Lalan Singh ने एक बार फिर से ये मांग की है कि bihar को विशेष राज्य का दर्जा मिलना चाहिए और सीएम नीतीश कुमार जिन आदर्शों पे चल रहे हैं, जिस तरह से उन्होंने bihar के लोगों को ही अपना परिवार माना है, ऐसे में bihar के लोगों के हित में देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को फैसला लेना चाहिए और bihar को विशेष राज्य का दर्जा देना चाहिए। बता दें कि एक इंटरव्यू के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तरफ से कहा गया कि सीएम नीतीश कुमार सबसे बड़े समाजवादी नेता है, उनसे हर किसी को सीखना चाहिए। यानी कि एक तरफ जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सीएम नीतीश कुमार के तारीफों की पुल बांधी, तो वहीं Lalan Singh ने एक बार फिर ये मांग की है और उन्होंने एक बार फिर वही हैशटैग चलाया है कि देश के प्रधान bihar पर ध्यान दे। ऐसे में सुबह-सुबह ट्वीट करते हुए क्या कुछ लिखा है Lalan Singh ने, पहले आप इस ट्वीट को देखिए। आदरणीय श्री नरेंद्र मोदी जी महान लोहिया जेपी, जॉर्ज फर्नांडिस और कर्पूरी जी को आदर्श मानकर माननीय श्री नीतीश कुमार जी ने bihar वासियों को ही अपना परिवार माना है और उनकी सेवा की है। सामाजिक न्याय के साथ विकास का अभूतपूर्व मॉडल भी दिया है। हैशटैग देश के प्रधान bihar पर ध्यान दे। तो वहीं दूसरे ट्वीट में Lalan Singh ने लिखा है, हर घर शिक्षा, सड़क, बिजली व शुद्ध नल जल श्री नीतीश कुमार जी से पहले शायद ही किसी व्यक्ति की सोच रही हो। विकास और बदलाव जग जाहिर है। विपरीत परिस्थितियों में भी bihar तीव्रता से आगे बढ़ा है। विशेष राज्य का दर्जा मिलने से राष्ट्रीय औसत को शीघ्र छू लेगा। हैशटैग देश के प्रधान bihar पर ध्यान दे। यानी कि एक बार फिर इन दो ट्वीट के माध्यम से Lalan Singh ने ये मांग की है कि bihar को अगर विशेष राज्य का दर्जा मिलता है तो इससे सीएम नीतीश कुमार की काफी मदद होगी, क्योंकि वो bihar वासियों को ही अपना परिवार मानते हैं और उनके लिए अब तक कई ऐसे विकास के काम हैं जो सीएम नीतीश कुमार की तरफ से किए गए हैं, चाहे वो, अ, शिक्षा की बात हो, रोजगार की बात हो, अ, सड़क निर्माण की बात हो या फिर सात निश्चय योजना जो सीएम नीतीश कुमार की तरफ से चलाई जा रही थी, इसका हवाला भी Lalan Singh ने दिया है और बताया है कि किस तरह से तीव्रता के साथ जल्द से जल्द bihar को विकास के रास्ते से जोड़ने का काम सीएम नीतीश कुमार की तरफ से किया जा रहा है। ऐसे में भले ही प्रधानमंत्री मोदी सीएम नीतीश कुमार की तारीफें करते हो, उन्हें समाजवादी कहते हो, लेकिन ये बेहद जरूरी है कि उन्हें अब bihar पे फोकस करते हुए, bihar के हित के बारे में सोचते हुए इस मांग को जल्द से जल्द पूरा कर देना चाहिए। और यही वजह है कि एक बार फिर ये मुहिम छेड़ी गई है Lalan Singh की तरफ से, जिसमें उन्होंने bihar को विशेष राज्य का दर्जा देने की बात कही है। फिलहाल के लिए इतना ही। ज्यादा अपडेट के लिए आप बने रहिए News4Nation के साथ। नमस्कार।